नमस्कार प्यारे बच्चों आज की स्मयास की आर्लें कक्षा में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है उमीद करते हैं कल संडे था अपने अच्छे से इंज्योई किया होगा तो चले हम आपके साथ एक्सरसाइज नंबर 4.5.3 को डिसकस करें थे जिसके वीचे दो कोशन पेंडिंग थे एक कोशन नंबर 6 है और एक कोशन नंबर 8 है तो सबसे भले कोशन नंबर 6 को समझते हैं कोशन नंबर 6 क्या कहता है कोशन नंबर 6 समझने से पहले हम लोगों को थोड़ा सा एक science का concept है जो हमें अच्छे से समझ में आना चाहिए ठीक है वो समझना कैसे आप से कहते कि मालो हमारे पास कोई भी एक मेज है ये मेज का उपर वाला हिस्सा है और इसके उपर मैंने कोई भी एक डबा रख दिया ये ऐसे करके ये एक डबा है ठीक है मेरे पास क्या है एक मेज है उस मेज के उपर क्या है एक डबा है मैंने क्या कि उपर एक बल लगया जिसको हम लोग F का नाम देते हैं ठीक है? माल लोग एक मेज है उस मेज के उपर एक डपधा आपने इस दब्बे को ऐसे धक्का मारा जब आप उस दब्बे को धक्का मारोगे तो बोक्स आगे जाएगा है ना? ये वाला जो बोक्स है ये वाला बोक्स हमारे पास यहाँ पर आजाता है जब हम इसके उपर बल लगाएंगे तो बल लगाने से अपने स्थिति बदलेगा और थोड़ी देर के बाद यह यहाँ आ जाएगा तो कहने का मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक इसने S दूरी तै की जिसको हम लोग क्या बोलते है विस्थापन बोलते है या फिर आप लोग दूरी भी कह सकते ठीक है कोई हमारे पास क्या था कोई भी एक डबबा था उस डबबे के उपर मैंने ऐसे जोर लगाया जमें उसके पर जोर लगाऊंगा थोड़ा सा आगे खिसकेगा खिसके यहाँ पर आ गया तो उसने कितनी दूरी तै करी S दूरी तै करी उसने कितना बल लगाया F बल लगाया तो आपसे कहते हैं यह बताओ अगर मुझे कारिये करना पड़े है ना उस बलॉक द्वरा तै की गई दुरी उस डब्बे द्वरा तै की गई दुरी ठीक है कारिये को हम लोग इंगलिश में वरक अडन कहते हैं इसलिए इसको W से दिखाते है जो बल है इसको फोर्स कहते है इसलिए उसको F से दिखाते है जो बिस्थापन है इसको English in displacement कहते है इसलिए हम इसको S से दिखाते हैं तो हम लोगों को ये सीख के जाना है कि जो कारिये होता है कारिये वो कारिये बराबर होता है किस चीज के, वो कारिये बराबर होता है बल गुना बिस्थापन के ठीक है मेरे पास कोई भी एक बकसा था उस बकसे में मैंने जोर लगाया जोर लगाने से वो आगे खिसक गया कितने दूरी तैकी ऐस दूरी तैकी तो अगर मैं उस बल को उस दूरी से गुना कर दूँगा तो मुझे क्या मिलेगा मुझे कारिया मिल जाएगा ठीक है जी तो हम आप पता है कारिया निकालना हो तो इस तरी के से कारिया निकालना जा सकता है अब हम लोग अपने सवाल पर चलते हैं सवाल में दिखें सवाल में आप लोगों से क्या कहता है आप से कहता है एक एक चर बल लगाने पर वह दो तरह की चीजी होती है एक होती है चर एक होती है ए दीक है तो आप से क्या करता है एक एक्चर्वल लगाने पर पिंड द्वारा किया गया कारिय है पिंड द्वारा किया गया कारिय है जो इक पिंड है उसके द्वारा किया गया कारिया है किसके बराबर होता है वो बराबर होता है बल गुना में या आपसे क्या कहते है देखू पिंड द्वारा किया गया कारिय अनुक्रमा अनुपाति है इस अनुक्रमा अनुपाति का मतलब होता है ये वाला सिंबल ठीक है किस सैंजिश्क के है पिंड ते की गई दूरी के जितनी भी दूरी पिंड ते करता है उसके अनु कर्मा नुपाती है ठेकले आप से कहता है किये गए कारिया, जो किया गया नोट दे जहा Maybe, इसको ब्राबर में बदलेंगे जब भी हम इसको बराबर में बगलते हैं, तो कोई ना कोई एक्चर आता है साथ में, कोई ना कोई एक्चर आता है, और यहां लिखोगे क्या, पिंड द्वारा तै की गई दूरी, ठीक है, पिंड द्वारा तै की गई दूरी, ठीक है जी, और यहां क्या आएगा, यहां पे कहेगा फिंड द्वारा किया गया कारिये जो फिंड है उसने कितना कार्य किया अब जी ये फिंड हमने माल लिया कि फिंड ने वाई कार्य किया इस एक्षर को हमने के माल लिया और पिंड द्वारा तै की गए दूरी को हमने X माल लिया अरे ठीक है हमने क्या बोला आप ऐसा करो यह जो कारिया है ना इस कारिया को माल लो बाई और जो यह दूरी है इस दूरी को माल लो X अरे ठीक है अब उसके आप से क्या कहा था आप से कहता है अगर एक एक चर बल को पांच मात्रत लिया जाए कहने का मतलब हमने आपको सिखायता न में भी कि जो कारिया होता है वो किसके बराबर होता है बल गुनादूरी इसके जो के है वो क्या है बल है तो आप से क्या कहता है आप से कहता है के का मानना पांच मा आत्रक गल से धक्का लगाने है उसके उपर ठीक है तो हमारे पास जो वाई आएगा वाई किसके बराबर आएगा पांच एकस के अगर आप इसको ध्यान से रिखोगे तो आप उसको दो चर्व नजर आरे इसमें एकस और वाई दोनों की शक्ति एक और एक है तो यह रैखिक स तो उसके हमसे कहा था कि दो चर्वाले रैखिक समेकर्ण के रूप में व्यक्त करो तो हमने इसको व्यक्त कर दिया फिर आपसे कहता है कि आपको इसका एक अले खीचना है तो हम आले खीच सकते हैं करो शिरू कैसे अले खीचेंगे बोलो कैसे अले खीचेंगे आप क्या लि फिर हमने आसे बोला x की जहांपे 2 लगा 2, आपने बोला 5 गुना 2 करेंगे, तो कितना आएगा, 10 आएगा, हर बढ़ यही करते हैं, कोई भी 3 x के मार लगा के, 3 y के मार निकाल लेते हैं, तो इसके बार हम लोगों को क्या करना है, इसके बार हम लोगों को table बनानी है, तो हम ल 1 है, तो y कमान 5, x कमान 2 है, तो y कमान 10, अब हम लोग इसका ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ बनाना बड़ा ही सहनल है, जब हम लोग इसका ग्राफ बनाएंगे, तो आपको अच्छे से मालूम है, इस तरीके से हम लोगों को क्या करना है, ग्राफ पेपर के उपर एक लाइन ल जो नीचे वाली रेखा है इसको हम लोग X सक्ष बोलते हैं जो चलिए देखें इसका ग्राफ हम लोग कैसे बनाएंगे हमने दो अक्ष बना लिए एक X सक्ष और एक Y अक्ष ठीक है इसको लिख देते हैं एक 2 3 4 5 ऐसे यहाँ पर माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार अरे ठीक है फिर आप Y X को ले लो Y X के ऊपर हमझे कहा तक जाना है 10 तक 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 जाना है तो मैं दो-दो को gap ले लेता हूँ मैं बिलकुल अलग ले सकता हूँ 2, 4, 6, 8, 10, 12 ठीक है ऐसे नीचे आएगा माइनस का 2, माइनस का 4, माइनस का 5 अरवे ठीक है सबसे पहला काम देखो क्या कहता है x का मान 0 है तो y का मान 0 है x 0 का है यहाँ पर y का मान 0 का है वो भी यहाँ पर तो आँ में इसको लिख दिया 0,0 पर यहती है फिर क्या कीठते है है X का मान एक है Y का मान पांच है अब ही देखो आगक पर चलू दो एक सब्राबरे यहां पर रहा है वाए कमान क्युत goddess है पांच किस-किस के बीच में होगा चार और छे के बीच में तो हमने यहां देखा यहां पांच था तो एक के ऊपर जो वेल्यू है वो कितनी है पांच ऐसे आती है ना बिल्कुछ सही है एक के ऊपर हमने इसको लिख दिया एक के ऊपर कितना आ गया पांच आ गया आगे चलो दो के उपर कितना है 10 है यह 2 है और 10 जो है वो उपर की तरफ आएगा ऐसे तो हमने इसको लिख दिया 2,10 क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हम बिलकुल इसको ऐसा लिख सकते 2,10 आजाएगा फिर हमने क्या किया हम लोगों ने स्केल लिया और स्केल लेके इन तीनों बिन्दूओं को आपस में मिला दिया बिलकुल सीधी रिखा बनेगे बिलकुल सीधी रिखा ठीक है इसके उपर इसका नाम लिख देंगे इसका नाम क्या है y बराबर 5x तो ये तो इसका समिकन बन गय अब देखो ध्यान से, यहाँ पे हमने किसको लिया था, यहाँ पे हमने एक्स को लिया था, एक्स हमारे पास क्या है, एक्स हमारे पास है दूरी, और वाई एक्ष पे हमने क्या लिया था, वाई एक्ष पे हमने क्या लिया था, वाई एक्ष पे हमने कार्य लिया था, अब वो वैं लोगों को अलेक सा इस्तेमाल करके कारिये बताना है, ठीक है, करें श्यूरू, सबसे वेले वो क्या कहता है, दूरी कितरी है, दो मात रखा, आप ये देखो, x पे जाओ और x पे जाके देखो दूरी 2 कहा है जब मैं x पे जाओंगा तो दूरी यहां है 2 इसके corresponding लिए आप ये देखो y का value कितना आएगा तो आप क्या करोगे scale लोगे और scale लेके आप इसके उपर ऐसे लंग खीचोगे और फिर इसके उपर ऐसे लंग खीचोगे तो जब मैं इसकी value देखोंगा तो मुझे नजर आ रही है कितनी है 10 है तो आप इसको लिख देना भई अगर हमारे पास जो दूरी है अगर हमारे पास दूरी 2 मातरक के बराबर है तो उस समय में जो कारिय है वो कितना है कारिय हमारे पास 10 मातरक होगा अरवे ठीक है ना दो पे गए दो से उपर की तर लंग खीचा इसको यहां मिला देना यह जहां मिलेगा वो 2 मातरक के according क्या होगा कारिय होगा तो कहने का मतलब अगर हमारे पास दूरी 2 मातरक है तो कारिये कितना होगा 10 मातरग होगा आपसे आगे क्या कहते है देखो फिर आपसे कहते है कि अगर मालो 0 मातरग हो अब देखो दूरी 0 का है X का मान 0 का है अगर X का मान 0 है अगर X का मान 0 है तो वहाँ पर Y का मान भी कितना है 0 है कहने का मतलब क्या है द्पास जीरो मातर के बराबर होगा और ऑब ठीक है ना ॉँबयसी बात है ये दिवार है मैं सको धquer का लगा रहा हूं है जो मैंसी दिवार को धख्का लगां गांगा तो क्या दिवार आगे चली जाएगी अब इतने बड़ी शक्तिमान तो है भाली धक्का वारा दिवार आगे चला गया, तो ऐसा तो जाएगा नहीं, तूटेगा भी नहीं, होना क्या है, हाथ छोट लग जेगी, वाकि कुछ नहीं होना, तो कहने का मतलब क्या है, कोई दूरी तैई नहीं हुई, और जब दूरी नहीं तैई हुई, त हम लोगों को लिखना होता है, स्केल, क्योंकि इसका स्केल बदल दिया ना मैंने, अगर ध्यान से देखो, एक से एक एक यूनिट है, और य एक से दो दो यूनिट है, तो यहां देखो, आपको अच्छे से मालू है, जब आप द्राप कुपी देखो, एक, दो, तीन, चार, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ऐसा उता है, 0 से 2 के भीच में 10 लाइन हैं होगी, तो आप क्या लिखोगे, on y-axis, y-axis के उपर आप क्या लिखोगे, y-axis के उपर आप लिखोगे, 10 लाइन, 10 लाइन बराबर हैं, 2 मातरक, जो 10 लाइन हैं, वो 2 मातरक को दिखाती है, तो आप यह बताओ, एक लाइन किसको दिखाएगी एक लाइन दिखाएगी दो बटे 10 जिसको मैं लिख सकता हूं 0.2 मात्रग ठीक है उसको क्या लिखेंगे 0.2 मात्रग लिखेंगे ऐसे ही एक सेक्सिस पे चलो 0 और 1 तो एक युनिट का डिफ्रेंस है लाइने कितनी है 10 तो आप लिख दो 10 लाइन ब 0.1 मात्रग ठीक है यहाँ पे एक लाइन 0 दिशलग 2 मात्रग को दिखाती है और यहाँ पे एक लाइन 0 दिशलग 1 मात्रग को दिखाती है अगर आप यह स्केल लिखना चाहती हो तो लिखे लिना बहुत अच्छी बात है नहीं लिखेंगे तो भी चल जाएगा कोई प्रॉ दूरी 9 मात रख हैं, तो कार्ये भी 10 मात रख होगा. क्योंकि जब आगे नहीं जाएगा, दूरी ही नित आगे गोई- तो कार्ये कहां से होगा. ठीके जी? तो उम्हीद खरते हैं, question आपको समझ में आगे होगा. इसके बाद question number 7 पे चलते हैं देखें क्या करता है तो चलिए जी इसके बाद question number 8 को देखते हैं लास question है इस exercise का बड़ा ही असान सा question है प्यारा सा question है पेपर में आता है अमेरिका और केनेड़ा जैसे देशों में तापमान फारेन हाइट में मापा जाता है और भारा जैसे देशों में तापमान डिगरी सेल्सेस में मापा जाता है आप बोलते हो न हमारा जो टेंपरेचर हाज का वो 37 दिगरी है, 38 दिगरी है, 16 दिगरी है, 60 दिगरी है, ऐसे बो मुलते हैं तो अमेरीका और केनेड़ा थोड़े ठंडे देश हैं तो वहां टेंपरिचर मापते हैं और इंडिया जो है महा 파टर जो है प्रड़ा ज्यादा होता हम असSt soo फारेन हईट को celsius मेरे उपांत्रीत करने वाला एक राखिक समhibli कर दढ़े हैं इस तरीके से हम एक राखिक समिक्ड बनांके दिर्ख आ है फारेन हईट का और डिग्री celsius का वेशलिस लगाओगे तो फारेन हैट में बदल जाएगा Fahrenheit लगाओगे तो degree Celsius में बदल जाएगा ठीक है आपसे क्या कहते है Celsius को X सक्ष इसका मतलब यह जो Celsius है ना इस Celsius को X सक्ष पर लेना यह जो Fahrenheit है इस Fahrenheit को लेना है किसके उपर Y X के उपर ठीक है तो हम इसको लिख सकते हैं क्या हम इसको लिख सकते हैं Y वराबर है 9 बटे 5 X और जमा में 32 ठीक है इसके अलब चार पर और है एके करके मुसको करें सबसे पहले कहते हैं कि आपको इसका एक रखिक समिकर्ण बनाना तो रखिक समिकर्ण बनाना तो बहुत असान है रखिक समिकर्ण कैसे बनाते हैं X के कोई भी 3 माल लगाके Y के कोई भी 3 माल लगा लेते हैं निकालते हैं कि नहीं निकालते हैं अब यहाँ पर X के यहाँ क्या लगाए 0 लगेंगे अच्छी बात है 1 लगाऊंगा तो पॉइंटों में आएगा तील लगाऊंगा तो भी पॉइंटों में आएगा अब उस पॉइंटों में गलत नहीं होता है लेकिन हमें कोशिश करनी होते हैं कि हमारा सवाल थोड़ा और अच्छा असान बन जाए उसके लिए हमें फाइदा ये है कि हम लोग यहां पे 5 के गुणा में लगाएं जैसे एक्स की यहां 5 लगा दो सीधा कट जाएगा एक्स की जहां 10 लगा दो सीधा कट जाएगा एक्स की यहां 15 लगा दो सीधा कट जाएगा तो आप इसमें ऐसे नंबर रखने की कोशिश करो जो 5 के multiple हो ताकि हमें जाएगा 32 किसी भी नंबर को अगर मैं 0 से गुणा करूँगा तो 0 जमा 32 तो मेरे पास उत्तर कितना आएगा 32 आजएगा फिर मैंने आप से यह वोला आप ऐसा करो एक्स की जहां 5 लगा दो जब मैं एक्स की जहां 5 लगा 9 बटे 5 बुना 5 और जमा में क्याएगा 32 पांस से पांस कटेगा इसको मैं लिखूँगा 9 जमा 32 9 में 32 को जोडेंगे तो कितना आएगा 41 आजएगा चलो उसके बाद हम लोगों ने एक्स की जहां पर 10 लगा दिया जब हम एक्स की जहां पर 10 लगाएगे तो क्या आएगा 9 बाई 5 इसका मल्टिवल लगी करेंगे 10 के साथ और प्लस में 32 इसो कैंसिल करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा 18 जमा में 32 जब 32 में 18 को जोडेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 50 आजेगा अब आपको क्या करना है अब आपको टेवल बनानी है ए ऐसे करते है तो हमने टेवल बना दी तो जब हम इसके टेवल बनाएंगे इसके बीच में X और Y का मान लगाना है ये X ये Y ये 0 है ये 5 है ये 10 है अगर X का मान 0 है तो सीधी सीधी सी बात है Y का मान 32 है एकस का मान 5 है तो y का 41 है और अगर x का मान 10 है तो y का जो मान है वो कितना है 50 है अब ठीक है करो शुरू फिर अब हमें बनाना है इसका ग्राफ तो हम इसका ग्राफ बनाते हैं एए ऐसे करके ठीक है यहां लिखेंगे क्या आएगा x x dash y y dash अर अभी ठीक है x में सारे किसके multiple है 5 के 5 5 का gap ले लो 5 10 15 20 ऐसे यहाँ पर minus 5 minus 10 minus 20 x के उपर 10 10 का gap ले लो 10 20 30 फिर क्या हैगा 40 50 और 60 scale लिख देंगे बार में कोई दिक्तत नहीं है minus 10 minus 20 और minus 30 लिख दोगे तो अच्छी बात है नहीं तो तब भी कोई problem नहीं x का मान 0 है तो y का मान कितना है 32 30 से 2 लाइने उपर x का मान है 0 y का मान कितना है 32 आपको मालूँ में 30 और 40 के बीच में 10 लाइने होगी जो ये दूसरे वाली लाइन होगी ये दूसरे वाली लाइन 32 को रिपरजेंट करेगी ठीक है तो हम इसको लिख देते है ये कितना है 0,32 बिंदू है आगे चलते है x का मान 5 है तो y का मान कितना है 41 x का मान 5 है तो y का मान 40 से 1 उपर 40 से एक उपर वाली लाइन होगी 41 ये वाला बिंदू तो आप इसको लिख देना ये वाला बिंदू कितना है 5,41 है फिर क्या कहते है 10 पे कितना है 50 है X का मान अगर 10 है तो Y का मान कितना है अगर X का मान 10 है तो Y का मान कितना है Y का मान 50 है आप इसको लिख दो 10,50 फिर आपके पास scale है scale लेना है ठीक है इसको थोड़ा ठीक करके लिए देते इस लाइन में ठीक है अब आपके पास scale है scale लेना है और scale लेके इन बिंदूओं को आपस में अच्छे से तसल्ली से मिला देना तो यह हमारे पास बन गया यह हमारे पास बन गया य बराबर 9 वटे 5 x 22 इसका घ्राफ है य बराबर है 9 वटे 5 x 22 यह वाली जो चीज है वो इसका क्या है अजिए है उमीद करते हैं समझ में आ गया होगा कोई बड़ी बात नहीं है है ना अब लिखना चाहते हो अब यहाँ पे लिखे लो scale जब हम इसका scale लिखेंगे तो क्या लिखोगे on x axis है ना x अक्ष के ऊपर क्या लिखोगे 10 लाइने किसको दिखाती है 5 unit को तो एक लाइन किसको दिखाएगी 5 वटे 10 0.5 unit को unit की जहां मात्रक लेना है मात्रक लिखो फिर आजो y x पे y x पे क्या बोलोगे y x के ऊपर 0 और 10 के भीश में कित्ती लाइन है 3 4 5 6 7 8 9 10 तो 10 lines किसको दिखाती है 10 unit को दिखाती है तो एक line कितने को दिखाएगी एक line 10 बटे 10 काटेंगे तो एक line हमारे पास एक unit को दिखाएगी यह scale वाला जो काम है वो optional है ठीके जी उमीद करते हैं पहला पार्ट तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा x की जहां एक बार 0 लगाया x की जहां 5 फिर 10 फिर 15 ठीके अगले पार्ट पर चलते इसके बदर अगले वाले पार्ट करते second part देखे second part में आपसे क्या कहते ह है तो Fahrenheit में तक मान क्या होगा पहले में हमने graph बनाया graph बोला था दूसरे में C का मान कितना है 30 है तो C की जहां पे 30 degree Celsius लगा दो तो F का मान क्या आएगा 9 बटे 5 गुना 30 जमा में 32 इसो पाठेंगे 5 ही के 30 नो की गुना 6 से करेंगे 54 जमा में 32 इसको मैं लिखोंगा तो मेरे पास हैगा 60 degree Fahrenheit कहने का मतलब अगर इंडिया में temperature 30 degree Celsius है तो अमेरिका और केनेड़ा में 60 degree Fahrenheit पढ़ा जाएगा ठीके जी आगे चलो अगले पार्ट में आपसी क्या कहता है F 95 degree Fahrenheit है कहने का मान है अगर F का मान 95 degree है तो आपको C का बतान है तो F की जहां पे 95 लगा दो सीधी सी वात है 95 बराबर है 9 बटे 5C और जमा में क्या आएगा 32 इसको इधर ले आओ क्या लिखूंगा 95 माइनस का 32 किसके बराबर आएगा 9 बटे 5C इसको घटाओ क्या बनेगा 5 में से 2 गया 3 9 में से 3 गया 6 जब उदर जाएगा तो उलट जाएगा तो आपको मालू है उलटकी कैसा बनता है उलटकी हमारे पास 5 बटे 9 जैसा बनता है जब हम इसको काटेंगे तो 1368 तो जब हम यहां से दिखेंगे तो c का मान निकल के आएगा तितना 35 बटे 16 अगर अगर अमेरिका में तापमान 95 डिग्री फारेनःट है तो यंडिया में इसको 35 डिग्री पढ़ा जाएगा ठीक है जी आगे चलते हैं यदि तापमान 0 degree Celsius है तो Fahrenheit में तापमान क्या होगा आप से कहते हैं अगर C का value 0 degree है तो F का जो value है वो क्या होगा तो हम निकाल सकते हैं जहां C दिखना है उसके नहां पर 0 लगा दो क्या बनेगा बोलो F बराबर 9 बटे 5 C का मान 0 जमा में 32 0 को किसी भी चीज से बुना करेंगे 0 जमा 32 तो हम यहां से देख सकते हैं F का मान कितना आएगा 32 degree Fahrenheit आएगा अगर Celsius में तापमान 0 degree Celsius है तो Fahrenheit में उसको 32 दिखरी पढ़ेंगे इसी के बीच में आप से कहता है यदि ताप पान 0 degree Fahrenheit है आप से कहता है अगर F का मान 0 है तो अब यह बताओ C का मान कितना आएगा तो अब आप F की जहां 0 लगा दो F कहां दिख रहा है यहां पे तो 0 बराबर है 9 बटे 5 C और जमा में क्या आएगा 32 आएगा इस 32 को इदर ले आओ जब यह 32 इदर आएगा तो माइनस को ह जाएगा इसको लिखेंगे 9 बटे 5 C तो C का मान क्या आएगा इसको उदर ले जाओ जब आप इसको उदर लेके जाओगे तो यह उलट जाएगा और उलट के 5 बटे 9 आजएगा तो हम इसको लिख सकते हैं C किसके बराबर आजएगा C बराबर आएगा माइनस का 160 बटे 9 degree Celsius अगर फारेन हाइट में टेंपरेचर 0 degree है तो Celsius में उसको माइनस का 160 बटे 9 पड़ा जाएगा देखो 9 और 32 आपस में कटते तो है नहीं तो हमने क्या किया हमने 32 को पांस से गुना किया तो पांग दूनी 10 एक आगे जाएगा पांस तिये 15 और 16 तो हमने इसको लिख दिया मा 1 2 2 2 2 2 2 3 3 3 2 2 3 1 2 2 3 2 3 3 1 2 3 3 3 1 पांस तो हमने आगे अगे अगे अब लास पार्ट पर चलतें, लास पार्ट देखे क्या कहता है लास पार्ट देख चानल लास पार्ट होमने है, क्या कोई ऐसा तापमाना है, जा फारेन हइट और D funcion दोनों का संध्यात्मक मान बराबर है औ संख्यात्मक बराबर होंगे, संख्यात्मक का बत्तब है, माइनस चालिस प्लस चालिस, तो हम उसको कहेंगे संख्यात्मक रुप से बराबर है, ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है, हम लोगों को F को C के बराबर करना है, तो रख दो, हमने इस वाली जनापे F बराबर है, 9 बट पांच C और जमा में क्या आ गया 32 इसको इधर लिखेंगे C माइनस का 9 बटे 5 C किसके बढ़र आएगा 32 के बढ़र आएगा ठेक है जी अब इससा लगुत्तम ले लो जब आप इससा लगुत्तम लोगे तो 5 लगुत्तम आएगा इसको लिखेंगे 5 C माइनस का 9C किसके बराबर आजाएगा 32 के बराबर आएगा 5C में से 9C को घटाएंगे तो क्या आएगा माइनस का 4C बटे 5 किसके बराबर आएगा 32 के बराबर आएगा ये माइनस 4 बटे 5 गुना का है उदर जाएगा तो उलड़ जाएगा भागता हो जाएगा», तो C वरावर आएगा 32 गुना 5 बटे माइनस 4, इसको काटो गाँगा, तो कितना आएगा, माइनस 8, तो आप देख सकते हो, C का माण कितना आएगा, माइनस का 40 दिगरी Celsius, इसका मतलब, माइनस 40 दिगरी Celsius के ऊपर, Fahrenheit और Celsius, दोनों का संख्यात्मा कुमान क्या होगा सेम होगा, ठीक है जी तो उमीद करते हैं यह वहला question आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा last वाले question से घबराना नीहें प्यार से करना, एक बार नहीं होगा दो बार नहोगा, तीसरी बार होगा, चोती बार होगा, होगा पक्ता, बस आपको हिम्मत की छोड़ना और अच्छे से करना है, बिल्कुल उम्मीद है, पेपर में आ सकता है, बिल्कुल इस तरह के कोशन आते हैं, और आपको अच्छे से भी करने हैं, ठीक है जी, तो आज की स साथ हमारी 4.3 भी खतम हो गई है next time में exercise number 4.4 के साथ मिलेंगे नकली सी exercise है कल की कल खतम हो जाएगे ठीक है जी तो इसे परकार हम आज से video देए आपका बहुत बहुत धन्यवाद next video में मिलेंगे तब तक के लिए best of luck